हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नमितास के जन अगेन आई होप यो आल फाइन टमाटर और प्याज ऐसे इंग्रीडियन्ट हैं जो हमारी किचन में डेली यूज होते हैं और लगबग हर सब्जी में हम इनका यूज करते हैं कभी कभी प्याज और टमाटर खतम हो जाते हैं अचानक से तो हमें तुरंत बाहर जा करके खरीदने बढ़ते हैं और फिर हम इसके बिना ही गुजारा चला लेते हैं कभी कभी तो इनका प्राइज आसमान छूने लगता है कि इन्हें खरीदना ही मुश्किल हो जाता है तो बिना वे खर में प्याज और हमेशा रहीं तो चलिए इसका तरीका में आपको बता देती हूं सबसे पहले आम प्यास का च्छलका उतार लेते हैं सबसे पहले हम प्यास को छील कर करके रैडि कर लेते हैं कसा प्यास को में पतले-पतले पीसेज में कट कर लिए तो जितने पतले पीसेज में कट करेंगे छू है उतनी जल्दी UEGA क्योंकि हमें इसको अभी धूप में सुखाना है तो जितने पतले पीसे आप कट करेंगे उतना जल्दी यह सूखेगा और अच्छे से ड्राइ हो जाएगा अगर मोटे पीस कट करेंगे तो वो जल्दी से सूखेंगे नहीं तो यह देखिए मैंने इस तरह से प्यास को बिल्कुल पतले पतले स्लाइसे में कट कर लिया है स्लाइसे बिल्कुल पतले होने चाहिए तभी यह आराम से और जल्दी सूख पाएगा और बहुत अच्छे से ड्राइ हो जाएगा तो इसी तरह अब हम टमाटरों को भी रेडी क स्लाइसे में कट कर लेंगे इस तरह से इस तरह से मैं इनको बिल्कुल पतले पतले जितने पॉसिबल हो आप उतने पतले स्लाइसे में इसको कट कर लिया है आप गोल गोल स्लाइसे भी कट कर सकते हैं और इस तरह से लंबे-लंबे स्लाइसे भी कट कर सकते हैं तमाटर प्यास एक बहुत ही इंपोर्टेंट इंग्रीडियन्ट है जो कि हमारी हर सबजी में यूज होता है चाहे वेज हो या नॉमाटर और प्यास के बिना हमारी सबजी जो है वो बिल्कुल भी टेप भी नहीं लगती है और जब तमाटर बहुत जादा महंगे हो जाते हैं या प्यास बहुत जादा महंगे हो जाते हैं तो हम उनको और उनको अफोर्ड कर पाना मुश्किल हो जाता है तो ये टिप जो है ये बहुत ही काम की टिप है इसे आप तमाटर प्यास को स्टोर करके रख सकते हैं वो बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं हमेशा मेरे लिए प्यास का रेट जो है वो सेम रहता है तो जाहे मार्कित में तमाटर या प्यास का रेट 100 रुपे किलो या 200 रुपे मैं इसे हमेशा ही 20 रुपे में यूज करते हूं ये मैंने प्यास और टमाटर को लंबे-लंबे और पतले-पतले स्लाइसेज में कट कर लिया है बस अब हम को बाकट कुछ नहीं करना है हमें इनको तेज दूप में रख देना है 8 10 के लिए श्कीर को प्लास्टिक नो ब्लेट में ठीक हाँ और इनको प्लास्टिक तो इसमें आस्तों में मोईश्चर ना आए उनको प्लास्टिक सबीट सब्सक्व wonderful insurance पतली जाली से कवर कर सकते हैं, ताकि धूल मिट्टी इसके उपर ना पढ़े, तो अब मैं इसको दूप में रख देती हूँ, और 7-8 दिन के बाद हम इसको चेक कर लेंगे, अगर इसमें मॉइस्चर रहता है 7-8 दिन के बाद भी, तो आप इसे 1-2 दिन के लिए और ड्राइ करने के लिए रख दीजिए, तो जब तक ये कम्प्लीटली ड्राइ ना हो जाए, तब तक हम इसका पाउडर नहीं बना सकते हैं, तो जल्दी खराब हो जाएगा और ठीक से पिसेगा भी नहीं, तो इसको हम धूप में रख देते हैं, 7-8 दिन के लिए, उसके बाद मैं करेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे, तो सबसे पहले हम प्यास का पाउडर बना लेते हैं, यह मैंने ग्राइंडर में प्यास को डाल दिया है, अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, तो यह देखिए, प्यास का पाउडर बन गया है, तो इसी तरह हम टमाटो पॉडर, तो इसी तरह हम टमैटो पॉडर बना लेते हैं, तो इसी तरह से हमने ये टमैटो को भी ग्राइंड कर लिया है, तो ये हमारा टमैटो और अनियन पॉडर बन करके बिल्कुल तैयार है, ये मैंने आपको डैमो के लिए थोड़ा सा बना के दिखाया है, अगर आपको बनाना हो तो कम से कम दो-दो किलो की क्वांटिटी का पाउडर बनाईए और आप इसको कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं जब भी आपके पास प्याज और टमाटर अवेलेबल ना हो तो आप इन्हें यूज कर सकते हैं कभी-कभी मार्केट में प्याज और टमाटर के रेट जो है वो आसमान चूने लगते हैं तो उस समय ये पाउडर आप बना के रख सकते हैं और स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहें इसको यूज कर सकते हैं और इससे बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आता है जैसे कि फ्रेश टमाटर और प्यास से आता है आप इसे सभी सबजियों में यूज कर सकते हैं सूखी सबजी, ग्रेवी बाली सबजी, सभी सबजियों में आप इसे यूज कर सकते हैं और सबजी के टेस्ट को बढ़ा सकते हैं एगर हो आज का मेरा विडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको आज का मेरा विडियो पसंद आया है तो नीचे लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए